दोस्तों बहुत ही जल्दी आप देखेंगे स्मार्टफोन मार्केट पूरी तरह से बदल जाएगी। मतलब हम जो चीज़ मिस कर रहे थे 2020 में, वो चीज़ हमें अब देखने को मिलने वाली है। हमने देखा है जो 2019 था वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग था स्मार्टफोन्स के मामले में, लेकिन जो 2020 था यहाँ पर हमें उतने स्ट्रॉन्ग फ़ोन उतने कम प्राइस पे देखने को नहीं मिले हैं जैसे हमें मिलते थे 2019 में। लेकिन अब जो आगे आने वाला टाइम है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग होने की पूरी उम्मीद की जा रही है। ऐसी मेरे पास काफ़ी डिटेल आ चुकी है जिनको देखकर मैं आपको ये बात बोल रहा हूँ कि 2021 में आपको ऐसे ऐसे फ़ोन देखने को मिलेंगे जो आप उस प्राइस पे सोच भी नहीं सकते। कौन कौन से फ़ोन है, क्या क्या आपको फीचर्स मिलेंगे, सब मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। साथ में हम बात करेंगे आपके काफ़ी सारे क्वेश्चंस के बारे में। ये पार्ट वन है AskGizmogyan का। तो पहले हम आपके कुछ क्वेश्चन देखते हैं, फिर हम बात करेंगे कुछ गरम गरम स्मार्टफोन्स के बारे में। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। यहाँ पर दोस्तों आपके क्वेश्चंस काफ़ी सारे हैं, तो मेरी कोशिश रहेगी कम टाइम में ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करने की, जिससे आपका टाइम भी बच जाए और आपको आंसर भी मिल जाए। जैसे कि हमारा पहला क्वेश्चन ये है कि कंपनी गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन प्रोवाइड करती है और डिस्प्ले क्रैक हो जाता है, तो क्या ये डिस्प्ले लोकल शॉप से रिपेयर करवाना ठीक है या कंपनी के स्टोर से? बजट टाइट है काफ़ी। देखो अगर बजट टाइट है तो आप लोकल शॉप से भी ठीक करवा सकते हैं, लेकिन वहाँ से भी आप डिस्प्ले अच्छी क्वालिटी का लगवाइएगा, क्योंकि लोकल शॉप पे भी आपको डिस्प्ले की अलग अलग क्वालिटी मिल जाएगी, तो वहाँ पर आप देख के लगाना अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले हो। बाकी अगर आप स्टोर से रिपेयर करवाएंगे तब मैं कहूँगा एक्सपीरियंस आपको काफ़ी अच्छा होगा बाद में डिस्प्ले को यूज़ करने का, नहीं तो फ़र्क तो आपको पता लगेगा ही लोकल शॉप का और स्टोर के डिस्प्ले का। उसके बाद है Realme Buds Classic versus Realme Buds 2, which is best choice. देखो यार यहाँ पर बात ऐसी है, अगर आपको चाहिए वोकल्स ट्रेबल अच्छा तो आपके लिए बेस्ट रहेंगे Realme Buds Classic। यहाँ पर आपको जो वोकल की क्वालिटी है वो काफ़ी अच्छी मिल जाती है। जब आप यहाँ पर मूवीज़ देखेंगे तो एक्सपीरियंस आपको काफ़ी अच्छा होगा। लेकिन जो बड्स 2 है यहाँ पर आपको बेस अच्छा मिल जाता है, क्योंकि ये आते हैं in ear earbud, in ear type ये ईयरबड्स आपको मिल रहे हैं, जिससे बेस की क्वालिटी आपको अच्छी मिलती है। तो ये अब आप देख लो कि आपको बेस ज़्यादा अच्छा चाहिए या फिर वोकल्स और ट्रैवल आपको अच्छे चाहिए। और जो केबल है वो भी आपको अच्छी मिलती है बड्स 2 की। यहाँ पर है ब्रेडेड केबल, जो नो दूसरे हैं बड्स क्लासिक, यहाँ पर आपको ब्रेडेड केबल नहीं मिलती है, नॉर्मल रबड़ वाली केबल यहाँ पर मिलती है। तो बिल्ड क्वालिटी जो केबल की है वो बड्स 2 की काफ़ी सही है। Sir good news, Samsung Galaxy M51 में हैप्टिक फीडबैक का अपडेट आ गया। बिल्कुल यार अपडेट तो आ गया हैप्टिक फीडबैक का। यहाँ पर मुझे अच्छी बात यह लगी है कि नोक सिक्योरिटी अभी इस फोन में अच्छे से काम करेगी, मतलब सिक्योर फोल्डर का ऑप्शन भी यहाँ पर आपको मिल चुका है और साथ में जो ऑल जेड का ऑप्शन होता है वो भी आपको इस फोन में मिल चुका है। ये मैं कहूँगा एक बहुत ही अच्छी बात है। अब ये फ़ोन बहुत और भी बेस्ट बन चुका है अपने प्राइस सेगमेंट में। मैं इस पर वीडियो कर चुका हूँ, वो आप चेक कर लेना, आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इस फोन को लेकर। एम ट्वेंटी वन में कंपास एप्लीकेशन कौन सा यूज़ किया जाए? देखो एक गैलेक्सी कंपास करके ऐप है, वो मुझे सही लगता है, वो आप यूज़ कर सकते हैं, अच्छा एक्सपीरियंस होगा आपको। चलिए बात करते हैं कुछ गरम गरम स्मार्टफोन्स की अपडेट्स के बारे में। हमारा पहला अपडेट है Xiaomi की तरफ से, Redmi 9 Power। ये फ़ोन आपको 15 दिसंबर को इंडिया में देखने को मिल सकता है। जो आपने चाइना में फ़ोन देखा redmi note 9, वही ये सेम फ़ोन रहेगा, रेडमी 9 पावर के नाम से, स्नैपड्रैगन 662 के साथ। अगर ये आता है फ़ोन आठ नौ हज़ार की रेंज में फिर तो ठीक है, बट अगर इससे ऊपर आया तब तो बिल्कुल मज़ा नहीं आएगा। इसके बाद इंडिया में टेक्नो पोवा करके एक स्मार्टफोन है वो लॉन्च हो चुका है। ये न्यू सीरीज है टेक्नो की तरफ से। ये फ़ोन दोस्तों मुझे बहुत ही स्ट्रॉन्ग लगा। दस हज़ार का ये फ़ोन लॉन्च हुआ है मीडियाटेक क्लियो जी एट्टी के साथ, जहां पर आपको परफॉर्मेंस को लेकर कोई दिक्कत नहीं आएगी। छह हज़ार एम एच की बैटरी आपको मिल रही है और एटीन वोल्ट का फास्ट चार्जर आपको बॉक्स में मिल जाएगा। साथ में यहाँ पर आपको मिलता है एक बड़ा डिस्प्ले, लेकिन एच डी प्लस डिस्प्ले, जो कि दस हज़ार में ठीक है, मैं यहाँ पर कंप्लेन नहीं करूंगा। देखते हैं इसकी परफॉर्मेंस हमें एक्चुअल में कैसी देखने को मिलती है। ऑन पेपर तो फोन मुझे ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग लगा। इसके बाद आपको इन्फिनिक्स का भी फोन देखने को मिल चुका है इंडियन मार्केट में, इन्फिनिक्स जीरो एट आई। पंद्रह हजार का ये फोन लॉन्च हुआ है। पंद्रह हजार में आपको मिल रहा है MediaTek Helio G ninety T, ninety hertz का रिफ्रेश रेट, रियर में क्वाड कैमरा और फ्रंट में ड्यूअल कैमरा। डिजाइन भी इस फोन का मुझे बहुत ही अच्छा लगा। कुल मिला के आप देखेंगे जो ब्रांड्स पहले बिल्कुल भी अच्छा काम नहीं कर रहे थे, सडनली वो अच्छे फोन लॉन्च करने स्टार्ट कर चुके हैं, जिसको देखकर मैं आपको कह सकता हूं मार्केट पूरी तरह से अब बदल जाएगी। इतना ही नहीं, जो रियलमी है वो भी इंडिया में जो फोन लॉन्च करेगा वो करेगा बहुत ही एग्रेसिव प्राइस के साथ। आपको Realme X7 India में देखने को मिलने वाला है, ये बात आप सब जानते हैं। तो इंडिया में फोन मिलेगा आपको दिसंबर के एंड में। आपको इसका प्राइस मिल सकता है ट्वेंटी थाउजेंड के आसपास, उन्नीस बीस हजार के आसपास ये फोन आपको मिलने की पूरी उम्मीद की जा रही है, क्योंकि आपको इंडिया में मिल चुका है मोटो जी फाइव जी इक्कीस हजार की रेंज में। बैंक ऑफर लगाकर बीस हजार में ये फोन आप ले सकते हैं। और रियलमी को टैग चाहिए अफोर्डेबल फाइव जी फोन का, जो कि अब जा चुका है मोटो जी फाइव जी के पास। अगर रियलमी को ये टैग चाहिए तो बीस हजार के आसपास इस फोन को लॉन्च करना पड़ेगा। मुझे लग रहा है नाइनटीन ट्रिपल नाइन में ये फोन आपको इंडिया में देखने को मिल जाएगा, जहां पर आपको फ्लैगशिप परफॉर्मेंस मिलेगी, बिल्कुल टॉप क्लास वाली। बस वहां पर एमोलेड नहीं होगा, उसके अलावा सब कुछ आपको टॉप क्लास का वहां पर मिल जाएगा मीडियाटेक डायमेंसिटी 800U processor के साथ। तो आप ये मान लो सेम प्राइस पे आपको Realme 7 Pro भी मिलेगा और उसी प्राइस के आसपास आपको मिल जाएगा Realme X7। अगर आपको चाहिए AMOLED डिस्प्ले तो आपको जाना पड़ेगा 7 Pro के साथ, अदरवाइज आपके लिए बेस्ट रहेगा Realme X7। मतलब दोनों फोन यहाँ पर Realme के चलते रहेंगे, ऐसा लग रहा है मुझे। और आपने देखा था जो Realme 6 Pro था वो उतना पॉपुलर नहीं हुआ था स्मार्टफोन। ऐसे में जो 7 Pro या X7 है, ये दोनों फोन बहुत ही पॉपुलर रहेंगे अपने प्राइस सेगमेंट में। मुझे तो X7 से काफ़ी उम्मीद है, अगर ये सही प्राइस पे आता है फिर तो इंडिया में ये गेम चेंजिंग फ़ोन बन सकता है। अगर आपको चाहिए फ्लैगशिप लेवल की परफॉर्मेंस बीस हज़ार से कम की रेंज में, तो आपको वो Realme X7 में देखने को मिल सकती है। और जो Realme X7 Pro है ये आपको मिल सकता है फ्लैगशिप किलर के प्राइस पे, MediaTek MediaTek Dimensity one thousand plus processor के साथ। सुनने में आ रहा है कि हो सकता है इंडिया में इस फोन का प्राइस पच्चीस हज़ार के आसपास भी हो जाए। ये भी दोस्तों एक बहुत ही बड़ी बात होने वाली है। ऐसा कुछ भी हमें 2020 के स्टार्टिंग में देखने को नहीं मिला। जब से जीएसटी बढ़ा था इंडियन मार्केट में, तब से स्मार्टफोन्स के जो प्राइस है वो अलग लेवल पे चले गए थे और हमें मिल रहे थे बारह तेरह हज़ार में ऐसे ऐसे फ़ोन जिनका प्राइस होना चाहिए दस हज़ार से भी कम की रेंज में। अब वो चीज़ ठीक होती नज़र आ रही है।
बिकॉज अब आपको दस हज़ार में G eighty processor Redmi nine prime, Poco M two और पोको टेक्नो पोवा की तरफ से मिल चुका है। और ग्यारह हज़ार में जी एट्टी फाइव आपको मिल रहा है माइक्रोमैक्स की तरफ से, जो कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर है ग्यारह हज़ार के हिसाब से। और यहाँ तक कि जो वीवो है इसने भी आपको स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर दे दिया है थर्टी थाउजेंड की रेंज में, स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी, जो कि आप कुछ टाइम पहले वीवो की तरफ से सोच भी नहीं सकते थे। अब जो ओप्पो रेनो फाइव सीरीज आने वाली है इसको लेकर भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग लीक्स हैं कि यहाँ पर इस बार आपको कोई गड़बड़ नहीं की जाएगी प्रोसेसर के साथ। आपको यहाँ पर मिलेगा या तो स्नैपड्रैगन सेवन सिक्सटी फाइव जी और आपको मिलेगा एक फोन में MediaTek MediaTek Dimensity one thousand plus processor, जो कि आप कह सकते हैं फ्लैगशिप लेवल के हैं। इससे पहले आपको मिला था पैंतीस हज़ार में ओप्पो रेनो फोर प्रो में स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी। इस बार ऐसा नहीं होगा बिकॉज वीवो आपको दे रहा है तीस में सेवन सिक्सटी फाइव जी और वीवो और ओप्पो की पूरी टक्कर रहती है आपस में ऑफलाइन मार्केट में, ये बात आप सब जानते हैं। तो ऐसे में ओप्पो भी बहुत ही स्ट्रॉन्ग प्रोसेसर रहेगा इस बार, वो भी अच्छे प्राइस सेगमेंट में। तो हमें अब ये चीज़ देखने को मिलेगी इंडियन मार्केट में, ऑफलाइन मार्केट में भी अच्छे अच्छे फ़ोन हमें मिलने वाले हैं कम प्राइस सेगमेंट में। अब अगर हम बात करते हैं सैमसंग के बारे में, तो सैमसंग के तीन फ़ोन ऐसे हैं जो आपको जल्दी देखने को मिलेंगे और तीनों ही फ़ोन रहेंगे अपने सेगमेंट के किलर स्मार्टफोन्स। पहला फोन रहेगा बजट सेगमेंट का सैमसंग गैलेक्सी एम ट्वेल्व। लीक्स के अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको मिलेगी सिक्स थाउजेंड एम एच की बैटरी और ये आपको मिलेगा फोन इस बार ऑनलाइन सेंट्रिक स्मार्टफोन। इससे पहले आपको मिला था Samsung M eleven offline market में, बट इस अब ये एम ट्वेल्व के साथ ऐसा नहीं होने वाला, ऐसे लीक्स कह रहे हैं। ग्यारह बारह हज़ार की रेंज में ये फोन आपको मिल सकता है। प्रोसेसर यहाँ पर कौन सा होगा इसको लेकर अभी कुछ भी कंफर्म नहीं हुआ, कुछ भी कंफर्म होते ही मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। और ये भी कहा जा रहा है जो एम इलेवन आपको मिला था स्नैपड्रैगन फोर फिफ्टी के साथ, उसके कंपैरिजन में आपको मेजर अपग्रेड यहाँ पर देखने को मिलेगा और ये भी रहेगा फोन अपने सेगमेंट में एक बेस्ट स्मार्टफोन। देखते हैं बाकी क्या निकल के आता है। फिलहाल आपको दस ग्यारह हजार में सैमसंग की तरफ से कुछ भी स्ट्रॉन्ग फिलहाल तो देखने को नहीं मिल रहा। एम थर्टी पहले आपको मिलता था, वो भी अब आउट ऑफ स्टॉक है स्मार्टफोन। जो सबसे बड़ी बात है वो ये है कि सैमसंग गैलेक्सी एफ सिक्सटी टू ये फोन आपको देखने को मिल सकता है। इससे पहले हम सैमसंग गैलेक्सी एफ फोर्टी वन देख चुके हैं, यहाँ पर था एक्सिनोस नाइन सिक्स डबल वन। अब जो आपको मिलेगा एफ सीरीज का अगला स्मार्टफोन, वहां पर आपको एक्सिनोस का न्यू प्रोसेसर मिल सकता है, एक्सिनोस नाइन एट टू फाइव। अब से पहले हम जानते हैं जो एक्सिनोस नाइन सिक्स डबल वन है, यहाँ पर दिक्कत ये आती है ये फोन हैवी गेमिंग के लिए उतना कैपेबल नहीं है प्रोसेसर। अगर आपको हैवी गेमिंग करनी है तब आपको जाना पड़ता है स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी, मीडियाटेक के लिए जी नाइन्टी या फिर जी एट्टी प्रोसेसर के साथ, जो कि आपको मिलते हैं सेम प्राइस सेगमेंट में। बट अब जो आपको मिलेगा एक्सिनोस का नाइन एट टू फाइव, ये यहाँ पर आप हैवी गेमिंग भी अच्छे से कर पाएंगे बिकॉज ये प्रोसेसर टक्कर देगा स्नैपड्रैगन सेवन ट्वेंटी जी या सेवन थर्टी टू जी जैसे स्मार्टफोन को जो आपको मिल रहे हैं इस टाइम पे मिड रेंज सेगमेंट में। और ये आपको मिलेगा प्रोसेसर मिड रेंज सेगमेंट में ही सैमसंग की तरफ से, यानी कि चौदह पंद्रह हजार की रेंज में। जब आपको एम ट्वेंटी वन का सक्सेसर मिलेगा या फिर इस फोन का सक्सेसर मिलेगा एफ फोर्टी वन का, सब में यूज किया जाएगा I think nine eight two five. ये हम काफी टाइम से वेट वेट कर रहे थे कब हमें अपग्रेड मिलेगा एक्सिनोस नाइन सिक्स डबल वन का।
वो टाइम अब मेरे अकॉर्डिंग जल्दी आपको देखने को मिल जाएगा। तो जो भी आपको मिड रेंज में फ़ोन मिलेंगे वो सारे आएंगे या तो स्नैपड्रैगन के साथ या फिर एक्सिनोस के न्यू प्रोसेसर के साथ। अब मैं कहूँगा इससे हमें कोई भी दिक्कत नहीं है। अगर एक्सिनोस का प्रोसेसर टक्कर देता है स्नैपड्रैगन को और ये बहुत ही सॉलिड प्रोसेसर होता है, तब हम इसको भी लेना पसंद करेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप बताओ आप इसके बारे में क्या कहते हैं? हमें मेन चाहिए अच्छी performance, power efficient processor, Exynos हो या स्नैपड्रैगन हो कोई फर्क नहीं पड़ता, हीटिंग नहीं होनी चाहिए और लैग वगैरह में नहीं मिलना चाहिए बस। बाकी माइक्रोमैक्स भी दोस्तों न्यू फोन पे काम स्टार्ट कर चुका है। आपको जल्दी माइक्रोमैक्स का फोन मिलेगा मिड रेंज सेगमेंट में पंद्रह हज़ार के आसपास की रेंज में, चौदह पंद्रह हज़ार में, जहां पर आपको बहुत ही सॉलिड प्रोसेसर मिलने की पूरी उम्मीद की जा रही है। मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर आपको मिल सकता है स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी, मुझे ऐसा लग रहा है। बाकी मैं अभी इसको लेकर बिल्कुल भी कंफर्म नहीं हूँ। ये बात कंफर्म है छः जी बी रैम आपको मिलेगी और साथ में एक सॉलिड प्रोसेसर जो कि काफ़ी सही रहेगा अपने प्राइस के हिसाब से। तो वेट करते हैं हम क्या निकल के आता है। फिलहाल तो माइक्रोमैक्स वन बी की सेल स्टार्ट हो रही है, मतलब फिर से सेल आ रही है टेन दिसंबर को, वो आप चेक कर सकते हैं। मेरे अकॉर्डिंग सात आठ हज़ार में माइक्रोमैक्स वन बी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग स्मार्टफोन है, यहाँ पर आप बिना किसी डाउट के इन्वेस्ट कर सकते हैं। फिलहाल पोको की भी सेल चल रही है, तो पोको सी थ्री भी आपको मिल रहा है साढ़े सात हज़ार की रेंज में। तो उसके कंपैरिजन में मैं आपको कहूँगा आप जाइए माइक्रोमैक्स इन वन बी के साथ, वहाँ पर आपको एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा होगा। फिलहाल आपको मिल रहा है पोको सी थ्री फ्लिपकार्ट पे आठ हज़ार की रेंज में। पहले इसका प्राइस था साढ़े सात हज़ार, अभी आपको आठ हज़ार का मिल रहा है। मुझे ये फ़ोन आठ हज़ार पे मज़ा नहीं आया। माइक्रोमैक्स इन वन बी इससे बेटर ऑप्शन निकल के आ रहा है, बिकॉज वहाँ पर आपको आठ हज़ार में मिल जाएगी four G B RAM sixty four G B storage के साथ, जबकि आपको पोको सी थ्री में मिल रही है three G B RAM thirty two G B storage के साथ। तो उसको आप मैं कहूँगा इग्नोर कर दो आठ हज़ार की रेंज में। माइक्रोमैक्स इन वन बी में एक तो स्टोरेज आपको ज़्यादा मिल रही है, रैम भी आपको ज़्यादा दी गई है, साथ में स्टॉक एंड्रॉइड इंटरफेस आपको मिल जाएगा, क्लोज टू स्टॉक एंड्रॉइड, जहाँ पर एड्स का कोई पंगा नहीं है, कोई भी ब्लोटवेयर आपको देखने को नहीं मिलेंगे। एक्सपीरियंस आपको बहुत ही अच्छा होगा इसको यूज़ करने का। तो ये मैं आपको रिकमेंड करता हूँ आठ हज़ार में। मेरे अकॉर्डिंग ये उस प्राइस पे इस टाइम पे बेस्ट ऑप्शन बन चुका है। बाकी मैं इस पर वीडियो कर चुका हूँ, वो आप चेक कर लेना, आपको वीडियो का लिंक ऊपर कार्ड में डिस्क्रिप्शन में हर जगह पे मिल जाएगा। तो उससे आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएंगे इस फोन को लेकर कि क्यों आपको ये फोन लेना चाहिए और क्या इसमें आपको खास बात देखने को मिलेगी उस प्राइस सेगमेंट के हिसाब से। तो ये सब कुछ है जो आपको देखने को मिलने वाला है। अब आप दस हज़ार में अच्छी खासी गेमिंग भी कर सकते हैं, जो कि अब से पहले बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं था। दो हज़ार उन्नीस में भी ये चीज़ नहीं पॉसिबल थी, जो कि अब पॉसिबल हो रही है आने वाले टाइम में। और पंद्रह से बीस हज़ार में आपको फ्लैगशिप वाला एक्सपीरियंस आराम से देखने को मिल जाएगा सैमसंग, रियलमी, शाओमी, माइक्रोमैक्स इन सब की तरफ से। जो चीज़ पहले हमें नहीं मिलती थी उस प्राइस पे, वो अब आपको देखने को मिलेगी। यहाँ तक कि आपको इन्फिनिक्स जीरो एट आई में वन एट्टी हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट भी मिल चुका है। ये भी पहली बार में मिल रहा है पंद्रह हज़ार की रेंज में। तो अगर आपको गेमिंग करनी है तब आपको इसमें एक्सपीरियंस बहुत ही अच्छा होगा टच सैम्पलिंग रेट की मदद से। बाकी मैं इस फोन को यूज़ करूंगा, फिर मैं आपको बताऊंगा कि ये फ़ोन अपने प्राइस पे कहाँ स्टैंड कर रहा है। फिलहाल तो ऑन पेपर देखकर मैं कह सकता हूँ कि आने वाले टाइम बहुत ही स्ट्रॉन्ग होने वाला है स्मार्टफोन मार्केट के लिए, क्योंकि अब आपको जो और फोन मिलेंगे इस सेगमेंट में वो भी कोशिश करेंगे वन एट्टी हर्ट्ज तक का टच सैम्पलिंग रेट देने की।
बाकी आप बताओ आपके अकॉर्डिंग पंद्रह हज़ार में हमें क्या और मिलना चाहिए स्मार्टफोन्स में जो अभी आपको नहीं मिल रहा, कमेंट में बताना मुझे। और मैं कंपैरिजन कर चुका हूँ वन प्लस नॉर्ड और Vivo V twenty Pro का, वो भी आप चेक करना मत भूलिएगा। वहाँ पर कंपैरिजन ये बहुत ही मतलब अलग टाइप का रहा है, दोनों के पास अपने अपने प्लस माइनस पॉइंट्स हैं। आपको देखना होगा आपकी वैरायटी के अकॉर्डिंग ये आपके लिए कौन सा फोन परफेक्ट निकल के आ रहा है। आप कंपैरिजन देखो, हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। और दोस्तों वीडियो अगर आपको अच्छा लग रहा हो, वीडियो को लाइक करके चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लिए मैं बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस जल्दी लेकर आने वाला हूं। और फिलहाल तो गिव अवे स्टार्ट हो चुका है Vivo V twenty Pro का, वो आप चेक कर लेना, लिंक आपको कार्ड में डिस्क्रिप्शन में हर जगह पे मिल जाएगा। आप पार्टिसिपेट करो, हम आपके बाकी क्वेश्चन देख लेते हैं। सर आप वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर कौन सा यूज़ करते हो? देखो मैं यूज़ कर रहा हूँ Final Cut Pro MacBook Air में, और आप पूछ रहे हैं फ्री में कौन सा सॉफ्टवेयर अवेलेबल है, मतलब best free video editing software. देखो आज की डेट में सॉफ्टवेयर काफ़ी सारे आपको मिल जाएंगे, फ्री में कौन सा अवेलेबल है एक बार ये चीज़ मुझे चेक करनी पड़ेगी, इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा मेरी एक और वीडियो का। जल्दी आपको मेरी वीडियो मिलेगी जहाँ पर मैं आपके इस तरह के सारे डाउट क्लियर करने वाला हूँ। भाई सैमसंग प्लस गुड स्नैपड्रैगन पंद्रह हज़ार में, अभी यार इसका कोई भी चांस नहीं है फिलहाल तो कि आपको अच्छा फ़ोन मिले सैमसंग का पंद्रह हज़ार में स्नैपड्रैगन प्रोसेसर के साथ। इसके लिए आपको अभी इंतजार करना पड़ेगा। एम फिफ्टी वन आपको मिल रहा है जो कि अच्छा फ़ोन है, अगर आपको सेल में मिलता है बीस हज़ार से कम में तब आप इन्वेस्ट कर लो, कोई दिक्कत आपको नहीं आएगी। और जो पंद्रह हज़ार वाली बात है ना, यहाँ पर आपको एक्सिनोस ही मिलेगा। एक्सिनोस का नया वेरिएंट जल्दी लॉन्च किया जाएगा जो कि टक्कर देगा स्नैपड्रैगन seven thirty G, seven thirty two G इस टाइप के प्रोसेसर को, तो उसका आप वेट कर सकते हैं। When is Samsung S twenty F E give result? मैं संडे को रिजल्ट लाऊंगा, पांच रिजल्ट्स, उनमें मैं देखता हूँ कौन कौन से रिजल्ट होते हैं, कोशिश करता हूँ ये भी मैं निकाल दूँ, मैं आपको बता दूंगा जो भी होगा। आज Gizmo Gyan सर माइक्रोमैक्स का फाइव जी फ़ोन कब आने वाला है? अभी इसके लिए आपको इंतज़ार करना पड़ेगा। माइक्रोमैक्स लाएगा डायमेंसिटी प्रोसेसर जहाँ पर आपको फाइव जी सपोर्ट मिलेगा, बट उससे पहले आपको माइक्रोमैक्स का एक और फ़ोन देखने को मिलने वाला है जो आपको मिलेगा आई थिंक चौदह पंद्रह हज़ार की रेंज में। वो फ़ोन पूरी टक्कर देगा Realme 7 या फिर Redmi Note 9 Pro Max जैसे स्मार्टफोन्स को। फिलहाल मैं टेस्ट कर रहा हूँ Micromax Note in Note 1। मुझे ये दोस्तों फ़ोन काफ़ी सही लगा, मतलब ये पूरा टक्कर दे रहा है, पूरी टक्कर दे रहा है पोको एम टू या फिर रेडमी 9 प्राइम को हर मामले में। तो इसका वीडियो आपको जल्दी मिल जाएगा सरप्राइज के साथ, तो उसका वेट ज़रूर कीजिएगा। बाकी बात करते हैं अगर नेक्स्ट क्वेश्चन के बारे में, तो अगला क्वेश्चन है कि गेमिंग करता हूँ और वन प्लस नॉर्ड लूँ या इसी रेंज में कोई और फ़ोन। अगर आपको स्पेशली गेमिंग के लिए फ़ोन चाहिए तो मैं आपको फ़िलहाल वन प्लस नॉर्ड रिकमेंड नहीं करूँगा। अगर आप यहाँ पर लंबे टाइम तक हैवी गेमिंग करेंगे तो फ़ोन ये थोड़ा वार्म होना स्टार्ट हो जाएगा और इसकी परफॉर्मेंस भी डाउन होना स्टार्ट हो जाती है लंबे टाइम तक गेमिंग या हैवी यूज़ करने के बाद। तो गेमिंग के लिए मैं आपको कहूँगा कि आप जाइए स्नैपड्रैगन 55 प्लस या फिर 865 के साथ। ये भी आपको इसी सेगमेंट में थोड़े बहुत पैसे और डालकर मिल सकते हैं, या फिर आप थोड़ा वेट कर लो, जल्दी आपको इस रेंज में भी टॉप क्लास के प्रोसेसर मिल जाएंगे। अभी आपको Realme X7 मिलने वाला है, वो भी बहुत सॉलिड प्रोसेसर के साथ आएगा, X7 Pro, उसका भी आप वेट कर सकते हैं। मुझे उम्मीद है आपको आपके क्वेश्चन का आंसर मिल गया होगा। अगर यहाँ पर आपका क्वेश्चन मिस हुआ है तो टेंशन मत लो, पार्ट टू में आपको आंसर मिल जाएगा। जल्दी मैं लाऊंगा इस वीडियो का पार्ट टू। तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में। Thanks for watching this video.